Hey guys, welcome back to my new vlog और आज किस व्लोग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ Bird Park of Shumla जहां बहुत से लोग तो नहीं आते पर फिर भी वहाँ पर बहुत कुछ है देखने के लिए तो चलिए इस वीडियो को भी शुरू करते हैं So, Himalayan Bird Park Advanced Study and Trans Road वाले चौक पर है जो चौड़ा मैदान से बालुगंच की तरफ को लगभग हाफ किलोमेटर है आप मॉल रोड से यहां के लिए पैदल आ सकते हैं साथ ही बालुगंच से भी यहां के लिए एक अपर स्ट्रेट रोड जाता है जो की एक पीसफुल रोड है और पैदल वॉक करने के लिए बेस्ट है हालांकि आप मॉल रोड से यहां तक के लिए टेक्सी भी ले सकते हैं बर्ड पार्क में एंट्री डूर पर ही आपको टिकेट मिल जाएगा जिसकी कॉस्ट अराउंड 15 से 20 रूपीज रहती है यहां पर आपको लिमिटेड बर्ड ही देखने को मिलते हैं जिस चीज को शायद इंप्रूव करने की बहुत ज्यादा जरूरत है एंट्री बेशक थोड़ी कॉस्टली हो जाए पर वर्थ होनी चाहिए यहां आपको हिमाचल का स्टेट बर्ड वेस्टन ट्रेगोपैन यानि जुजु राना भी देखने को मिल जाता है साथ ही सिल्वर फिजेंट किसे चीनी मुर्गा कहते हैं और डोमेस्टिक डख यानि बद तक आपको देखने को मिल जाती है यहां पर हिमालेन पिकॉक और हिमालेन हैन भी आपको देखने को मिल जाता है यहां का एरिया काफी सुन्दर है लेकिन बर्ड कम जिसकी वज़े से आपको यहां घुमने में लगबग 5-7 मिनट ही लगेंगे कर दो प्रौने गुमने में लगें में लगेंगे भी लगेंगे लगेंगे लगेंे। झाल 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 अगर आपने इन सब बर्ट्स को पहले कभी नहीं देखा है तो आपका यहाँ आना वर्थ रहेगा आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी शिमला से रिलेटेड और भी वीडियो के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा यूट्यूब चैनल केकेस्बी व्लॉग्स मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाई तक के लिए बाबदेश कर सकते हैं